तो हो सकता है कि अब Rahul Gandhi को सज़ा भी हो जाए या हो सकता है कि ना भी हो, और अगर दो साल का मामला जो है हो सकता है वो कुछ कम हो जाए तो उनकी सदस्यता जो गई है वो बरकरार भी हो सकती है, यानी कि वापस भी आ सकती है, बच भी सकती है। तो ये तो डिपेंड करेगा कि अब जो सुप्रीम कोर्ट है उसका क्या रुख है, क्योंकि जिस प्रकार से न्यायपालिकाएं जो हैं वो सत्ता के पक्ष में काम करती हैं, सत्ता के साथ में मिलजुल कर काम करती है, जिस तरह से ये ट्रेंड चला हुआ है इस वक्त, हो सकता है कि इस वक्त जिस जो स्थितियां दिख रही है सुप्रीम कोर्ट की, सुप्रीम कोर्ट जिस तरह से अभी इस वक्त व्यवहार कर रहा है, हो सकता है कि वो Rahul Gandhi को बचा भी दे, क्योंकि ये ज़रूरी भी है, क्योंकि इस वक्त सारा कुछ जो चल रहा है वो एक आदमी को तेल लगाकर पहलवान बनाने का मौसम इस वक्त चल रहा है। तो खैर, इसी बीच जो है Congress की नेत्री रेणुका चौधरी ने कह दिया कि मोदी जी ने एक बार मुझे भी शूर्पणखा कहा था, तो क्या मैं भी केस कर दूं? देखती हूं कि जो न्यायपालिकाएं हैं वो कितने स्पीड में काम करती है। अब देखिए रेणुका जी, ऐसा है कि स्पीड जो मा, मामला है वो तो डिपेंड करता है कि आपने उसमें किस तरह का पेट्रोल डाला है। अगर गाड़ी में आप किस प्रकार का पेट्रोल डाल रहे हैं उस पर डिपेंड करता है सारा कुछ, तो यही सब कुछ सेट होता है। एक बात तो यहाँ पर देखने की ये है कि भाई कानून तो कानून है, कानून सबके लिए बराबर होता है। और वो आपके समय में हो सकता है ना होता रहा हो और अब हो रहा है, या हो सकता है मजबूरन हो रहा है या किसी खास वजह से हो रहा है, बहुत सारी बातें होती है, लेकिन कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए। और अगर Rahul Gandhi के मामले में ये हो रहा है तो 2013 का उनका ही वक्तव्य सुन लेना चाहिए कि जब उन्होंने Lalu Prasad Yadav के मामले में वो बात कही थी कि भाई एक बार सज़ा हो जाए तो सदस्यता बरकरार रखने की बात जो है वो बकवास है। तो जब 2013 में वो इस कानून के साथ थे और उन्होंने इसको अमल में लाया है, और एक तरह से देखा जाए तो उस वक्त ये जब बना यूपीए की सरकार जिस वक्त थी, तो फिर अब इसमें कुछ और बात कहना ठीक नहीं है या कुछ और उम्मीद करना भी सही नहीं है कि वो आपका ही वो कानून है जिसका इस्तेमाल उन्होंने इस वक्त किया है। अभी भी बहुत सारे ऐसे कानून बनाए जा रहे हैं, जैसे कि धार्मिक मामले में बोलने की या फिर जिस तरह से यूएपीए लगा दिया जाता है, तो यूएपीए लगाकर अभी एक बात कही है कि, कि अगर सदस्यता भी आपकी इस प्रकार के प्रतिबंधित संघ से है, प्रतिबंधित संगठन से अगर आपकी सदस्यता भी है तो भी आप पर यूएपीए यानी कि देशद्रोह का कानून आप पर लगाया जा सकता है। अब भविष्य में कभी अगर मान लें कि Congress की या दूसरे दलों की सरकार आ जाती है और वो आरएसएस पर प्रतिबंध लगा दे, तो फिर तब यही सारी बातें आरएसएस के जो संगठन से जुड़े हुए लोग हैं उनको बुरा लगेगा कि भाई सदस्यता जो है तो इसमें ये कानून लागू नहीं होना चाहिए। तो ये तो अपने अपने समय में लोग किस तरह से कानून बनाकर उसका इस्तेमाल करते हैं, संविधान में संशोधन करके या अलग तरीके से कानून बना के लोग किस तरह से उसका इस्तेमाल कर रहे हैं अपने फ़ायदे के लिए, अपनी सत्ता के लिए, ये अलग बात है। इस वक्त जो है न्यायपालिका और जो सरकार है, जो सत्ता है, उसके बीच में थोड़ी सी भिड़ंत नज़र आती है, लेकिन वो दरअसल दोनों तरफ स्वार्थ का मसला है। एक तरफ जो है अगर आपको लगता है कि जो न्यायपालिका है वो अगर बिल्किस बानो के मामले में एक पीठ बनाकर, एक बेंच बनाकर अगर वो उसके बात सुनना चाहती है, जिस जो उसके बलात्कारियों को छोड़ दिया गया, वो उस मामले पर अगर फिर से सुनवाई की बात अगर चल रही है तो इसको आप बहुत ज़्यादा तारीफ़ करना, या फिर एक और मसला है जिसमें सेना की पेंशन की बात जो सरकार का जो रुख है बंद लिफाफे में आया, जिसे कहा कि हम बंद लिफाफे में नहीं सबके सामने खोलकर पढ़ना चाहिए, ये बात जो सब जब न्यायपालिका की तरफ से आती है तो इसको बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं समझना चाहिए कि बहुत ज़्यादा वो आप जनता के हित की बात या जनता के हित में अचानक वो सोचने लगे, वैसा नहीं है। दरअसल इसके पीछे कानून मंत्री रिजिजू हैं जो कि इस इन दिनों जो है वो कुछ ऐसी बातें कह रहे हैं कि जिसमें उनके जजों के हितों का, पारिवारिक हितों का, जजों की पारिवारिक जो सुरक्षा का एक जो कवच है जिसे कोलेजियम कहते हैं, कहीं उसके ऊपर जो कुठाराघात होने की संभावना जब जब नज़र आती है, जब जब लगता है, तब तब जो है सुप्रीम कोर्ट की ओर से जो है इस प्रकार की प्रतिक्रियाएं भी आती हैं। तो इसको इस तरह से भी आप देख सकते हैं, क्योंकि कानून मंत्री ने भी एक जगह कहा कि भाई न्यायपालिका को कुछ लोग जो है वो विपक्ष की तरह इस्तेमाल करना चाहते हैं, कुछ जो एंटी नेशनल गैंग कह दिया उन्होंने कुछ रिटायर्ड जजों को, तो एंटी नेशनल गैंग की तरह वो कहते हैं कि विपक्ष की तरह, तो सत्ता पक्ष ये चाहता है कि वो विपक्ष की तरह काम ना करे, यानी कि आम लोगों के हितों में के लिए काम करने की अगर बात आएगी तो स्वाभाविक है वो विपक्ष की बात, सरकार के खिलाफ की बात आएगी। सरकार के पक्ष में बात करेंगे अगर तो वो बात सही होगी और उनको इनाम भी मिलेगा। कोई राज्यसभा सदस्य बन सकता है, कोई किसी आयोग का अध्यक्ष बन बन सकता है, आजीवन जो है वो फ़ायदा रिटायरमेंट के बाद वो मिल सकता है। बहुत सारी योजनाएं उनके पास इस प्रकार की प्रलोभन वाली, जो इनाम वाली बहुत सारी योजनाएं हैं। तो ऐसी जो चीज़ें हैं इसकी वजह से इस वक्त जो भी अपने को दिखाई दे रहा है ना कि न्यायपालिका जो है वो कुछ रेगुलेशन कुछ तो भी अलग करने जा रही है, वो दरअसल अपने अपने हित का मामला है। तो हर कोई अपने अपने समय में अपने अपने हित के अनुसार अपनी अपनी पोजीशन के अनुसार बात करता है। अब अगर Rahul Gandhi ये कह रहे हैं कि ये गलत हो रहा है उनके साथ, तो ये बात उनको उस वक्त भी सोचना चाहिए जब Lalu Prasad Yadav जी के साथ में ये सब कुछ हो रहा था। तो अलग-अलग समय में बने हुए कानून का अलग-अलग समय में अपनी तरह से इस्तेमाल करने का जो ये ट्रेंड है, या एक तरह से हथियार के तौर पर या गलत तरीके से उसको इस्तेमाल करने का जो ये ट्रेंड है, वो जिसने शुरू किया है वो उसके ऊपर भी कभी ना कभी जो है उसका इस्तेमाल होगा। तो हर किसी का नंबर आएगा, बस इंतज़ार करने की ज़रूरत है।